तो आज मैं अपने ज्वैलरी कलेक्शन का पार्ट टू लेकर आई हूँ तो आप लोग देखिए और बताएए कि वीडियो कैसा है तो पहरे मैं आप सबको अपनी थोड़ी हेवी इयरिंग दिखा देती हूँ तो यह मेरी पहली हेवी इयरिंग है जो किसी आप पार्टी फंक सकते हैं सेकेंड यह ऑक्सिडाइज जोएलरी है और यह थोड़ा जुमका फॉर्म थोड़ा राउंड इयरिंग फॉर्म में है तो यह आप नॉर्मली किसी भी साड़ी पे या सूट पे कुर्थी पे ड्रेस पे कैरी कर सकते हैं अब मेरी नेक्स्ट इयरिंग हूप पे चल जाता है तो अब मेरी नेक्स्ट इयरिंग है यह भी ऑक्सिडाइज है और यह लॉंग स्कॉर्ट पे या फिर आप थोड़ा सा राजस्थानी आउटफिट कैरी करें हैं तो इस पे बहुत अच्छी लगती है और बहुत लोग इसको एज़ामात भिंदिया भी इयरिंग टाइप ही है और यह से राउंड फॉर्म में है और यह ऐसे सिल्वर कलर की है तो काफी ड्रिसेस पे कुर्ती पे मैच हो जाती है और अच्छा भी लगता है अब जो मेरी नेक्स्ट इयरिंग है वो जीन्स वेगरा पे बहुत अच्छी लगती है तो आप इसको दे आप पार्ट फर्स भी देख लीजिये मेरे ज्वैल्री कलेक्शन का अब जो मेरी नेक्स्ट ज्वैल्री है वो मौडर्न वाक स्टोर की है मैं उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और उस स्टोर का नाम भी मैं आपको दे दे रही हूं इस वीडियो जो मैंने शूट किया इसका आपको एक behind the scene दिखाती है किता प्यारा लग रहा है किता प्यारा लग रहा है किसी भी साड़ी प्या पहने बहुत ही सुन्दा लगता है पहने तो अब है यह मेरी जुमकी फॉर्म येरिंग और यह आप किसी साड़ी वेगरा पे लहंगा वेग रहे हैं तो सिर्फ यह मांग पीका लगा लीजिए तो बहुत यूनिक लुक देता है मैं इसके साथ आपको लुक क्रिएट करके जरूर दिखाऊंगी बहुत अच्छा लगता है तो आप जो नेक्स्ट ज्वैलरी हैं वो सारी चोटी एरिंग्स हैं जो आप चोटी चोटी पहनते हैं या फिसारी पहनते हैं तो बहुत सारी स्मॉल एरिंग से तो यह वो सारी एरिंग है जो चूटी वाली होती है और अब नेक्स्ट यह मेरा ज्वैलरी बॉक्स है इसमें मैं अपनी सारी रिंग्स रखी हूं तो रिंग का ज्यादा शौक नहीं है मुझको तो यह मैं स्टोर से मंगवाई थी यह फ्लावर टच की है और कुछ छोटी रिंग है आप किसी सारी वेगरा पर पहन सकते हैं इसली तो अब कुछ दिन पहले मैंने अपनी कुछ हेर मशीन समंगवाई थी मैं आपको वह सब भी दिखा देती हूं तो यह पहली मशीन है मेरी स्टेटनिंग वेगरा की मशीन थी बट मैंने एक और न्यू ट्राइ करी क्योंकि इससे थोड़ा वेवी हैर भी होता है तो आप देख सकते हैं इसमें लेजी वेव इंशुरिंग वॉल्यमिनस हैर और स्टोक इस्टेटनिंग भी होती है और इसमें डिजिटल डिस्पले है टेपरिचर सेट कर सकते हैं और क्रीमिक प्लेट से नॉर्मली स्टेटनर मशीन से आप सिर्फ बालों की स्टेटनिंग कर सकते हैं उसको वेवी लुक नहीं दे सकते हैं बट इस स्टेटनर से आप बालों को वेवी लुक भी दे सकते हैं और यह मेरी नेक्स्ट मशीन है करलि है इसे बाउंसी कर्लर होते हैं और आप साड़ी पहन रहे हैं कुटी पहन रहे हैं ड्रेस पहन रहे हैं सबकी हैर स्टाइल भी अलग अलग होती है तो काफी मशीन हेल्फूल होती है और हमेशा अच्छी ब्रैंड की ही लेनी चाहिए क्योंकि अच्छी ब्रैंड में हीटिंग पावर वेगेरा बहुत अच्छी होती है और उसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है उसके कर्लिंग तिकती है तो अब जो मेरा नेक्स प्रोड़क्ट है वो मैंने फ्रिपकार्ट से अपनी लिए एक ट्रांस्पेरेंट हील सांडल मंगवाई थी तो आप उसको भी देख ल और यह 2.5 इंच की हील है तो आप जीन्स पे ड्रेस पे पहनेंगे तो बहुत अच्छा लुक देती है तो यह थे मेरी सारे प्रोड़क्ट्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कॉमेंट और शेयर करें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज सब्सक्राइब कर दें और प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें थैंक यू